धर्दे के कमपन से कई दफा कापा भारत अब क्या भारत में मचेगी तुर्की जैसी तबाही क्या भारत पर है भायंकर भोकम का खत्रा अब कैसी तबाही आनी बाकी है भोकम पर अचार्य माई का शर्मा जी की बड़ी भाविश्माई नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कविताराना मेरे साथ अचारे मेंग जी स्वागति सब्सक्राइब कवितारी सभी दर्शकों को साधा नमस्कार हाली मैं विनाशकारी भुकम से इस वक्त सीरिया और तुर्की में मातम पस्रा हुआ है आपको बता दे कि बीते दिन आए 7.8 की तीवरिता से जैसे भुकम के जटके लोगों ने महसूस किये खासका सीरिया और तुर्की में पूरी तरफ अफरा तफरी मच गई और बताया जा रहा है कि मरने वालों का आखरा चार हजार से भी उपर चला गया तो वहीं गायलों की संक्या 10 हजार से भी उपर बताई जा रही है ऐसे में सवाल यह उठता है कि नई साल के शुरुवात से लेके बैक टू बैक इस तरह भुकम का आना भुकम के तेज जटकों का महसूस होना जो धर्ती की जो कमपन महसूस की जा रही है इसके पीछे का जोतिश आनेलिसस क्या कहता है आखिर क्यों बार-बार भुकम के जटके महसूस के जा रहे हैं अब क्या कोई बड़ी विवदा आने को तयार है आज जहीं हम जानेंगे महिंग जी से बताई महिंग जी देखिए इस समय जो ग्रहों की स्थिती है वह उतनी फ दलाव आ सकता है या कोई अशुब योग का निर्मान हो रहा है या कोई बड़ी वीपत्ति तो नहीं आएगी तो हमने वीडियो बना कर कहा था कि शनी जब राश्वी परिवर्तन करेंगे यानि कि 17 जनवरी के बाद तो यह जो समय रहेगा यह उतना भेतर नी रहेगा यू यूती मेश में हो या कुम राश्वी में हो सिंग राश्वी में हो तो यह जारा तभाई मचाती है यह शनी राव को इन राश्यों पर देखे तो यह बड़ा नुकसान होता है उस समय हमने कहा था कि जब ऐसी परिस्थिती बनती है तो अगनी कान बुगम पित्यादी एक ल तो कहिंदके इन गरहों के यूति से सिर्फ बिश्व के उन हिस्सों बल्कि कुछ और बी इस तरही की आशंका एं यह बंब विस्वो टितियादी ए अगनी कांट रेल डुर गतना वा यू दूर गतना इस तरही की चीजे होने की अशनका बनी रहती है जब पसूर्य शनी पूरी राहू को देखे तो इस तरह की स्थीतियों को बल मिनता है राहू भी मेश राशी में है तो इसलिए समस्या यह जादा है तो हमने यह कहा था कि तो 2023 का वर्ष रहेगा यह थोड़ा सावधानी पूर्वक चलाने वाला है और उसमें भी बताया था कि फर्वरी से लेके और सितंबर तक का समय यानि फर्वरी से सितंबर आप मारे पुराने वीडियो उठा के देख लीजिए उसमें भी बोला गया है कि फर्वरी से सितंबर तक का समय जो रहेगा वो इतना शुब नहीं है और शनी पर जो राहू की दरश्टी है वो एकुडेसी देखे तो 30 अक् आपको विश्व के कही हिस्सों में देखने को मिलेंगी या उतार चड़ा बना रहेगा अमेरिका ब्रिटेन इटली फ्रांस यूरोपेन कंट्री हमने पिछले वीडियो में बदाया था इन लोगों के लिए समय संक्ट वाला रहेगा परिशानियों में इजाफा हो सकता है फिरहाल तो खासकर इटली और सीरिया में हालात बहुत जादा भ्यावा है और उन हालातों को देखते हुए मरने वाली लोगों की संख्या को देखते हुए जिस तरह से वापे तबाही मचाई उसको देखते प्रशासन ने वहाँ साथ दिनों का शोक गोशित कर दिया है आने वाला भविष्य कैसा रहेगा कैसे उबर पाएगा लिए जब भी किसी प्रदेश में किसी देश में इस तरह की घटनाय घटती है तो उससे रिकवरी होने में समय लगता है जी अब जो घरेसिती बन दी है अभी कम से कम इस तरह की और भुकंप आपको वहां पर दुब लग जाएंगे तो इसलिए समय लगेगा समय के अनुसार चीजों में बदलाव आएगा लेकिन शनी के ओपर रहू की द्रश्टी का पढ़ना जो है और शनी सूरी की जो है वरत्मान में इतनी शुब नहीं है तो समलकर चलने की जरोथ है पूरे विश्य कोई और यह जो 22 अपरेल से फिर एक साथ हो रहे हैं मेश राची में तो गुरु राहू का चांडाल दोश होता है अब यह 13 साल में देखिए ब्रस्पती राशी परिवरतन करके एक राशी में पदलते हैं तो काफी वर्षों के बाद यह योग बंदा है तो 22 अपरेल से इस यूती में भी जानिया बढ़ेंगी तो इसलिए थोड़ा साथ हो संभल कर चलना है इन डिजास्टर से या इस तरह की विपरित परिस्तितियों से मैं यह देखा जाता है कि जब जब ग्रहन आता है कोई बड़ा ग्रहन आता है जिन परिस्तितियों में आता है जिन ग्रह गोचरों में आता 2019 के उसके बाद कोरणा की दस तक का उसी से कनेक्शन रहा उस ग्रहन के चलते दो साल तक खास कर पूरी दुनिया को कोरणा जहलना पड़ा और उसके बाद हाल फिल हाल में जो अभी देव दिवाली के मौके पर बैक टू बैक 15 दिनों के अंदर दो ग्रहन पड़े आपके सूर आपदाओं का जो कहर है वो मनिश्य जाती पर टूटे और देखने को भी मिल रहा है और अब आगे भी 2023 में आगे आपका चंदर ग्रहर सूरी ग्रहन पड़ रहा है और जिन शूब योग में मतलब जिन शूब या अशूब परिस्तित्यों में जो ग्रहन पड़ रहा है इस जो है चंद्र राशी चलते हैं तो रोग भीमारी या द्रुगटना को बढ़ा जेते हैं यह जिनकी कुंड़ी में स्थितियां बनती है उनको भी विपरीत परिस्तियों का सामना करना पड़ता है अब भारत देश के लिए अगर देखें तो थोड़ी सी चिंदा वाली बात जिस तरह की वहां आप देवी है बारत में इतना बड़ा कोई संकत नहीं आएगा तनी बड़ी पत्ति कोई नहीं आएगी जो कुंड़ी गरानक्षातर भी कह रहे हैं लेकिन श्यानी के ओपर राहू की द्रस्टी जो है यह क्या संकेत देगी कि हां पर भुकम तो आएंगे लेकिन कम तीवड़ता के रहेंगे और भुकम जारा देखने को मिलेंगे आपको और चकरवात तुफान इस बार जादा रहेंगा और हो सकता है कि बरसाते भी कम रहें और कहीं सुखा इस बार पढ़ने की आशनका जादा है क्योंकि 22 अपरेल से जैसे गुरू राओ की यू तो मार्च से ही आपको देखने को मिलेगा जबर्दस कि मार्च से ही भीषन गर्मी शुरू हो जानी कि अपकर कहने कि इसपर गर्मी बहुत पढ़नेवाली एक रहें दुछाओ को दिखने हों कि शनी राहू को अभी से देख रहे हैं तो और राहू मेश राशी में बैठे ह शनी राहू को मेश राशी में जब देखें तो अगनी की व्रद्धी होती है, आग की व्रद्धी होती है, तुफान, तेज हवाईं चलेंगी, इस तरह की घटना गरम आपको नहीं लोगों मिलेंगी अगर बात करें अपने देश भारत की, तो प्राकरतिक आपदा के समय, जहाँ जहाँ भी जिस देश में इस तरह की आपदाएं सामने हो आई हैं, घटी हैं, तो भारत में हर स्तर पर, हर मौके पर दुनिया की मदद के लिए हाथ बढ़ाया है, चाहे बात हम सीरिया तुर्की क की बात करें या जब पाकिस्तान में बाड आया तो उस वक्त पर हाथ बढ़ाया है, बांगलेदेश की बात करें, नेपाल की बात करें, चीन को लेकर बात करें, तो मैं आपसे ही जाना चाहूंगी, कि आगे ऐसी मददा प्राकरतिक आपदाओं के इस संकट के समय में भारत कितनी बड़ी भूमिका रहेगी एक मददगार के तौर पर भारत देश शुरूशे एक ऐसा देश राया जिसने की पडोसी मुलकों से राष्टों से या जितने भी विश्व के देशों में मतलब की संधी के पक्षम ही बात करी है, बात करी है, बात करने के सहयोग ही हमेशा करते रहेंगे पूरा सहयोग में और इस्तरी से भारत को भी भविश्य में पूरा सहयोग मिलता चला जाएगा तो इस तरह की कोई भी समस्या या कोई भी दिक्कत नहीं रहेगी, तो यह हमारे देश का सोभाग्य है, यूंकि भारत वर्ष के कुंड़ी में अगर में देखे तो चंद्रमा की सिती और सूरी की सिती बहुत बल्वान है जिसके कारण भारत को विश्व का सयोग हमेशा मिलता रहता है चली तो प्राकरतिक आपदाओं के बढ़ते घटनाओं के पीछे का असल मकसद मतलब उनके पीछे के रह से क्या है या फिर आप इंके पीछे के क्या व झाल